नमस्कार ये सफेद मिर्च है और इसे भूरी मिर्च के नाम से भी जाना जाता है दखनी मिर्च के नाम से भी जाना जाता है इसका इस्तमाल जादा तर जड़ी विटियों में इसका इस्तमाल किया जाता है और आईवेर्द की बहुत सारी ओशदियों में इसका इस्तमाल किया ठ fitted है वह 200 mg से 500 mg तक सुभ़ शाम एक दिन में दोवार हम इसका इसतमाल कर सकते हैं करेंगे तो आपको कभी नुक्सान नहीं करेंगा और जरूरण से जादा मात्रा में इसका इसका इसतेमाल करते हैं इसका सही तरीका होता है पाउडर के रूप में इसका इस्तमाल किया जाता है, काड़े के रूप में इसका इस्तमाल किया जाता है, कुछ बीमारियों में लेप के रूप में इसका इस्तमाल किया जाता है, इसकी किसी परकार की कोई आदत भी नहीं पड़ती है, और सबसे बड़ी बात, इसको हम जिस को ठीक करने के लिए इसका इस्तुरा रहे आ वह बीमारी हमारी जड़े से ठीक हो जाती पाद हम इसका इस्तुराल एकदम बंद भी कर सकते हैं जिन लोगों की नजर कमजोर है साम के से में उनको कम दिखता है या नहीं दिखता है या जिनको मोतियoi बिंद की शिकायत है उनके लिए सफेद मिर्च 50 ग्राम और बदामगीरी 50 ग्राम सुखा धनिया 50 ग्राम और आवला सुखा 50 ग्राम और धागे वाली मिसरी का पाउडर 100 ग्राम इन सभी को पीस के मिला के एक जगा रख लें एक चमस सुबे खाली पेट रो जाना गाय के भूसनी भी बढ़ती है और आखों से संबंदी सभी प्रकार के विकार भी दूर हो जाते हैं सीड दर्द में भी सफेद मिर्च का बहुत जादा इस्तमाल किया जाता है कैसे इसका इस्तमाल किया जाता है बदाम गिरी 100 ग्राम और धखनी मिर्च 50 ग्राम और धागे वाली मि नसों में ताकत आती है क्योंकि इसका परभाव जो पड़ता है सिर्दर्द की समस्या से बहुत जादा जल्दी छुटकारा दिला देता है यह जिन महिलाओं के चहरे पे बाल निकलाते हैं और वो हार्मोन के इन बैलन्स के कारण में होता है वो तरह-तरह के उपाई करते हैं जो चहरे के हों हमेशा के लिए लुपत हो जाएंगे कैसे इसका इस्तमाल करना में यह बताता हूँ हल्दी साबुत आपने लेनी है 100 ग्राम और सफेद मिर्च आपने लेनी है 50 ग्राम और कपूर लेना है 50 ग्राम तीनों को लेके पीस के पाउडर बना ले और जिस जगह से आपने बाल को हटाना है उस जगह पे नारियल तेल की हलके से मसाज कर ले उसके बाद वह पाउडर आप किसी कटोरी में डालके जरूरत अनुसार डाले और उसमें थोड़ा सा जरूरत अनुसार पानी डालके लेप तियार कर ले उस लेप को चैरे पे लगा के 30 मिनट के लि ऐसा करने से चेहरे पे निकलने वाले बाल हमेशा के लिए लूप्त हो जाते हैं और पूरी स्थाई रूप से ये बाल निकलने ही बंद हो जाते हैं जिन लोगों को बार बार बालों की जड़ों में डेंडरफ रूसी हो जाती है उन लोगों को कहना चाहूंगा 25 ग्राम सफेद मिर्च के पाउडर को 100 ml नारियल के तेल में मिलाके एक कंच की बोटल में 7 दिन के लिए उसे धूप में छोड़ दे आठवे दिन उसे उठा के किसी कपड़े से उस तेल को चान के उस छने हुए तेल को किसी कंच की साफ बोतल में डाल के धकन धक के छोड़ दे और उस तेल को हफते में तीन बार एक दिन छोड़ के बालों की जड़ों में रात को लगा के छोड़ दे सुबह उसे नाते समय सैंपू कर दे हफटे में तीन बार करें इससे ज़्यादा करने की जरूरत नहीं है इससे क्या होगा बालों की जड़े तो मजबूत होंगी मगर बार-बार होने वाले डेंडरफ से रूसी से भी आपको छुटकारा मिल जाएगा जो लोग बार-बार अस्तमा एलरजी से परेशान है ऐसे लोग अगर सफेद मिर्च 25 गराम 25 गराम हल्दी की गांट लेके पीस के पाउडर बना ले और 4-8 चुटकी पाउडर एक कप पानी में डालके उसे अच्छे से उबा ले जब उबल उबल के वो पानी आदा कप रह जा यह सांस लेने से बहुत जल्दी यह फेफडों में जाएगा और फेफडों में जो सूजन है इनफेक्शन है बल्गम है और एलरजी की शिकायत है उसे जल्दी से खतम करेगा और जैसे ही वो थोड़ा सा ठंडा हो जाए उसमें स्वाद अनुसार सहद मिला के चाय की तरह प जाएगा और अस्तमा की विमारी में बहुत जादा फाइदा होगा जो लोग गठिये की विमारी से परेशान है उन लोगों को कहना चाहूंगा कि 50 गराम हल्दी की गांट 50 गराम सफेद मिर्च और 50 गराम सोट तीनों को लेके पीस के पाउडर बना ले उस पाउडर को दो भागों में बाड़ दे एक खाने के लिए और एक लगाने के लिए खाने के लिए कैसे इस्तमाल करना है चुथाई चमस सुबे चुथाई चमस शाम को गाय के गरम दूद के साथ भोजन के एक गंटे बाद दिन में दो बार इसका इसका इस्तमाल करने से गठिये में बहुत दर्द है, गठिये में खास तोर पे जोडों में दर्द, अकडाहट, सूजन और टेडापन शुरू हो जाता है, तो जोडों पे इसका लेप करने से सूजन और दर्द से बहुत जल्द छुटकारा मिल जाता है, जिन लोगों का सरीर वात प्राकृती वाला है और खान बान के क प्राकृती वात बढ़ जाता है, और दोश में बदल जाता है, जिससे क्या होता है, सरी में कभी कहीं, कभी कहीं, दर्दे महसुस होती है, अकडाहट महसुस होती है, सुनापन महसुस होता है, ऐसे लोगों को कहना चाहूंगा, कि सफेद मिर्च का पाउडर बनाके, दो से जार चुटकी एक चमच गाई के देसी घी में मिलाके। सुबे शाम खाना खाने के एक घंटे बाद इस्तमाल करें। और जब इसका इस्तमाल करें। तो कोशिश करें कि आदे घंटे तक कुछ खाना पीना नहीं है। अगर आपको बहुत प्यास लग रही है तो अब दूद क इस्तमाल कर सकते हैं अगर आपने ऐसा किया तो आपको जो बढ़ा हुआ वात दोश है वापिस में संतुलित मातरा में हो जाएगा और वात प्राकृति में बदल जाएगा और आपके खून का दोरा भी नसों में सही हो जाएगा और मान स्पेशियों में हडियों में कहीं भी गाई की शिकायत नहीं तंग करेगी और आपका सरीर हमेशा स्वस्त भी बना रहेगा जिन पूर्शों को नामर्दी की शिकायत है उनके लिंग में तनाव पूरा नहीं आ पाता और वो अपने साथी के पवास जो जाते हैं तो जल्दी वीरिये का सखलन हो जाता है और संभो इसका लगाने में भी इस्तमाल कर सकते हैं इसका पाउडर किसी कटोरी में थोड़ा डालके और जरूरत अनुसार उसमें हलका गुनगुना पानी डालके उसका जो पेश्ट त्यार होगा वो लिंग के चारो तरफ लगा दे और दस मिनट के लिए छोड़ दे उसके बाद ग जिन लोगों को माथे पे बलगम जमा रहता है नाक पे बलगम जमा रहता है गले पे बलगम जमा रहता है फेफडों में बलगम जमा हुआ रहता है गले में खरा सांस लेने में तकलीफ खासी जो काम तंग करता है उनको सर्दी छीके वगरा बहुत तंग करती है ऐसे लोगो पाउडर एक कप पानी में डाले उससे अच्छे उबाले, जब वल-वल के पानी 20 अधा कप रहा जाए उससे तुरंत छान ले और उसमें से जो भाप निकले उस भाप को नाक से ले और मुझ से छोड़े इस तरह जैसे ही वो भाप निकलना बंद हो जाए वो थोड़ा सा ठंडा हो जाएगा उसमें स्वाद नुसार आप देशी खांड या शहद मिला के उसे चाय की तरह पी जाए मतलब ये काड़ा आपका भाप के लिए भी इस्तमाल हो गया और पीने के लिए भी इस्तमाल हो गया इसको इस्तमाल करने से जो साइनस एलर्जी वाले पेशेंट है उनको बहुत अच्छा आराम मिलता है ये नाक खुल जाती है यहां और फेफडों में सब जगा जो बलगम जमा रहता है हमेशा सीर दर्द छीके तंग करती है उन सब से शांस लेने में जो तकलीफ होती है उन सब से बहुत सर्दी खांसी जुकाम जो बार-बार होता है उन सब से बहुत जल्द अराम मिल जाता है कई लोग कहते हैं जी हम किस तरह से ले इसको लेने में हम AC चला सकते हैं पंखा चला सकते हैं नहीं तो मैं आपको कहना चाहूंगा ये काड़ा आप पंखे में बैठके ले सकते हैं मगर AC कूलर में इसका इस्तमाल नहीं कर सकते हैं इसलिए पंखे में आप इसका इस्तमाल करक सफेद मिर्च का जो लगातार 2-4 चुटकी इस्तमाल करते हैं उनके शरीम में कभी भी। कैंसर के खत्रे से उनके शरीम को ये बचाके रगता है। और सबसे उड़िवाद जिनको कैंसर की शिकायत है। दो से चार चुटकी एक कप पानी में डालके धकन धकके उसे छोड़ दे रात को छोड़ दें, सुबह उठके खाली पेट आपने क्या करना है? कपड़े से उस पानी को छानके वो पानी आपने सुबह खाली पेट पीना सुरू कर दें इसमें इतने अच्छे गुन पाये जाते हैं जो cancer cells की कोशिकाओं को जिसे cells जिसे कहते हूं से कोशिका कहते हैं तो उसको शिकुडता ये बहुत जल्द उसको शिकुडाता है और वो उसको नश्ट करने में भी आपकी बहुत ज़्यादा मदद करता है जिन लोगों का हमेशा BP बढ़ा हुआ रहता है उन लोगों को कहना चाओंगा 2-4 चुटकी सफेद मिर्च का पाउडर रात को पानी में ढखके छोड़ दें एक कप पानी लेना है और धककन धकके छोड़ देना है सुबे क्या करना है धककन हटा के उस पानी को चान के आपने सुबे खाली पेट पीना सुरू कर दे इस से आपके जो सरीर की नसे नाडिया है उनमें लचीला पन बना रहेगा और उनके अंदर खून का दोरा एक समानने रूप से बढ़ेगा उसका खून के दोरे का दवाब आपके नसे नाडियों पे नहीं पड़ेगा जिस से आपका बीपी हमेशा कंट्रोल में रहेगा जो लोग मिर्गी से परेशान है या हिस्टीरिया के दोरे से परेशान है ऐसे लोगों को कहना चाऊंगा कि सफेद मिर्च का पाउडर बनाके दो से चार चुटकी एक चम्मश शहद में मिलाके सुबे शाम भोजन के एक घंटे बाद इस्तमाल करना सुरू कर देंगे तो आपको बहुत अच्छा लाब मिलेगा एक और जैसे हिस्टीरिया या मिर्गी का दोड़ा परता है तो उस समय हमें कुछ ऐसी दवाई नाक में डालनी होती है जिसे तुरंत वो जाके मस्तिष्क पे असर करे और रोगी को एकदम होसा जाए तो उसके लिए क्या करेंगे आप मैं वो भी बतायता हूँ सफेद मिर्च 25 गराम लेके पीस के पाउडर बना ले उसको 100 ml नारियल के तेल में मिलाके उसे अच्छे से पकाएं जब वो पक जाए उसे नीचे उतार के ठंडा होने पे चान के किसी कंच की बोतल में डाल दें और उसे रख लें जब भी कभी ऐसे पेशेंट को दोरा पड़े तो आप गुई में डुबो के दो से चार बुंद के करीब नाक में डालें और एक नाक बंद कर दें जिससे अंदर चला जाएगा फिर इस नाक में डालें और इस नाक को बंद कर दें तो इससे क्या होगा कि इसका परभाव एकदम दिमाग की नसे नाडियों पे पड़ेगा और पेशेंट एक से दो सेकिंड के अंदर होस में आ जाएगा और अगर इसका इस्तमाल नस्य करम के रूप में रोजाना सुबे शाम किया जाए तो खाने के रूप में ना भी करें तो इसका नस्य करम के रूप में रोजाना इस्तमाल करें तो दोरा पड़ेगा ही नहीं जो लोग लकवे से परेशान है चेहरे का लकवा है या अधरंगवाद की शिकैत आधां काम नहीं करता ऐसे लोगों को कहना चाहूँगा सफेद मिर्च 100 ग्राम लेके पीस के पाउडर बना ले उसको दो हिसो में बाट दे एक मालिस करने के लिए बनाए एक उसको खाने के लि इसको इस्तमाल करने से चेहरे का लकवा या अधरंगवाद की शिकैत दूर होती है अब इसको मालिस के लिए कैसे इस्तमाल करेंगे मैं ये बतायता हूँ 25 गराम के करीब इसका पाउडर लेना है आपने और उसमें 100 एमल के करीब तिल का या सरसो का तेल डालके उसे अच्छे से पका ले जब वो अच्छे से पक जाए उसे नीचे उतारके ठंडा होने पे चान के उसको किसी सीसी में डालके रख ले और जो रोगी लकवे से अधर धीरे धीरे उनके सिर और सरीर की नसे नाडियां अच्छे से काम करने लग जाएंगी और उनका लकवा अधरंग बात की शिकैत दूर हो जाएगी घरेलू नुसका है बहुत कारगर नुसका है अब रही बात इसका कि कई लोगों को इससे थोड़ी जलन मैसूस होती है तो परे डॉक्टर के पास जाते हैं डॉक्टर उनको बता देते हैं और कई लोगों को नहीं पता होती ये बात मैं थोड़ा समझायता हूं अगर मान लिजिए आपका राइट साइड अधरंग वात की शिकैत है तो राइट साइड का हिस्सा तो आपका सरीर का जाता है डैमिज मगर लेफ्ट साइड के दिमाग में नुस्क किसी भी तरह का नुक्स आने की वज़ा से आपका राइट साइड मारा जाता है इसी तरह अगर मान लिजिए राइट साइड के दिमाग में नुक्स आता है तो लेफ्ट साइड के सरीर में आपको लकवे की या अधरंग वात की शिक जाद गी नहीं खाना, जाद नमक नहीं खाना, जादा जादा टेंसन नहीं लेना इस से बहुत जल्द लकवे अधरंगवाद के रोगी बहृत जल्द ठीक हो जाते हैं तेज रोचनी में भी नहीं देखना विएम्ड के उनको बार-बार ये दोरह पढ़ता है जो लकवे डोरह पढ़ता है तो इस विधी से इस्तमाल करने से इस नुस्के को इस्तमाल करने से वो दोरा भी नहीं पड़ता और रोगी बहुत जल्द स्वस्त भी हो जाता है जो लोग दिल की बीमारी से परेशान है घबराहट बेचैनी सांस से सम्मंदित परेशानी छाती में दर्द उनको तंग करता है ऐसे लोगों क उसमें स्वाद नुसार देशी खांड या शेहद मिला के सुबे शाम खाना खाने से आदा घंटा पहले इसको चाई की तरह पिने से दिल की नसे नाडियां खुड़ ली रहती हैं और खुण कहीं पे ब्लॉक नहीं होता, खुण जो है कहीं पे जमता नहीं है, कहीं पे भी उसको जमने देता ही नहीं है और नसे नाडियों के उपर कही वार वसा जमा हो जाता है, मान स्पेशियों के उपर वसा जमा हो जाता है तो उसे भी जमा नहीं होने देता जो लोग मदू में से परेशान हैं उन लोगों को कहना चाहूंगा करेले का रस तीन से छे चमच लें और उसमें स्वाद नुसार सिंदा नमक मिलाएं उसके अंदर दो से चार चुटकी आप सफेद मिर्च का पाउडर मिला के सुबे शाम खाना खाने से आदा गंटा पहले लेना सुरू कर दें तो आपको मदू में की शिकायत बहुत जल्द ठीक हो जाएगी आप पूरन रूप से स्वास्त हो जाएगे सफेद मिर्च के मैंने आपको इतने सारे फाइदे बताये तो इसके कुछ नुकसान भी है वो भी बतायता हूँ जिन लोगों को बवा सिर की शिकायत है ऐसे लोग सफेद मिर्च का इस्तमाल ना करें जिनका शुगर कम रहता है ऐसे लोग सफेद मिर्च का इस्तमाल ना करें जिनका कोलिस्टोल कम रहता है ऐसे लोग भी सफेद मिर्च का इस्तमाल ना करें जिनका पित प्राकृती वाला सरीर है पेट में बहुत जादा गर्मील बनती है ऐसे लोग भी सफेद मिर्च का इस्तमाल ना करें, जिनके नाक से, मू से, गुदा मार्ग से खून आता है, ऐसे लोग भी इसका सफेद मिर्च का इस्तमाल मत करें, गर्बवती महिलाएं भी सफेद मिर्च का इस्तमाल नहीं करें, बाकी सभी परकार के लोग इसका इस्तमाल क करके लाब उठा सकते हैं और आज के लिए इतना ही अगली वीडियो में कुछ और लेके मिलता हूं धन्यवाद